नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आप सभी का स्वागत है मेरे इस YouTube channel Majestic Mantras में। अगर आपको मेरी कोई भी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ उसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचती रहें। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि यदि आपकी कुंडली में सूर्य अशुभ फल दे रहा है तो आप किन उपायों को करके आ, अपने सूर्य को अशुभ से शुभ में बदल सकते हैं। तो सबसे पहले मैं ये कहना चाहूंगी कि देखिए, सूर्य आपके स्वयं घर में ही है, जो है आपके पिता। सबसे पहले तो आप अपने घर में अपने पिता का मान सम्मान कीजिए, उनकी रिस्पेक्ट कीजिए। ऐसा करने से आप देखेंगे कि सूर्य आपका जो अशुभ हो रहा है वो आपको शुभ फल प्रदान करना शुरू कर देगा। और इसके साथ साथ आप कुछ उपायों को भी कर सकते हैं। आ, कुछ उपाय मैं आपको बताने जा रही हूँ। जैसा कि आपने सुना होगा कि लाल कपड़े में यदि आप गेहूं, गुड़ और तांबा, ये तीनों चीजें एक लाल कपड़े में रखकर और आप उनकी एक पोटली बना लें। उनकी पोटली बना करके कोई भी बहता हुआ जल हो, नदी जैसे बोल सकते हैं या नहर में, आप इसे प्रवाहित करें। suryadev भगवान की कृपा जरूर मिलती है। आप इसके बाद सूर्य भगवान की उपासना करके आप उनके कुछ अच्छे मंत्रों का जाप कर सकते हैं, जैसे ओम सूर्याय नमः, ओम आदित्याय नमः, ओम भास्कराय नमः। तो ये सूर्य मंत्र का जाप कर सकते हैं। तीसरा, जब भी आप घर से कभी भी बाहर जाएं तो कुछ मीठा खाकर और पानी पीकर कोई भी काम शुरू करें। और चौथा, आप गेहूं का दलिया बनाएं और उसे गुड़ से बनाएं, उसे स्वयं भी खाएं और आप दूसरों में भी बांट सकते हैं। चौथा, एक अपनी जेब में तांबे का सिक्का अवश्य रखें और suryadev को जल चढ़ाएं। उसमें गुलाब का फूल भी डाल सकते हैं या कोई भी लाल रंग का फूल आपके पास जो भी मिले, आप उसके अंदर एक गुलाब का फूल डालकर और सूर्य भगवान को अर्पण करें। और हाँ, बंदरों को गुड़ और चना खिलाना बिल्कुल ना भूलें। और बहते हुए पानी में लाल रंग का पुष्प आप बहा सकते हैं। ऐसा करने से अगर आपकी कुंडली में सूर्य कोई भी अशुभ फल दे रहा हो तो आपके वे जो अशुभ फल हैं वो शुभता में बदल सकते हैं। धन्यवाद।